जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग Infosys लिमिटेड कंपनी के बारे में। Infosys लिमिटेड जो कि भारत की एक दिग्गज आईटी कंपनी है, आज इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट जारी हुए हैं और क्वार्टर टू के रिजल्ट के अलावा साथ में कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड देने की बात कही है। तथा यदि आप इस कंपनी के इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए एक झुमा देने वाली खबर है। कंपनी ने साथ में बाई बैक करने का भी ऐलान किया है, जिससे कि कंपनी के जो शेयर प्राइस में काफ़ी दिनों से ग्रोथ नहीं हो रही है वो ग्रोथ तेज़ी से हो। इन सभी पहलुओं पर हम लोग एकदम विस्तार से बात करेंगे, लेकिन शुरुआत करते हैं एकदम शुरू से। हम जानते हैं कि Infosys लिमिटेड जो कंपनी है भारत में टीसीएस के बाद दूसरे नंबर की सबसे बड़ी कंपनी है। साथ में यदि मार्केट के लिहाज से भी देखें तो ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है। वर्तमान में इस कंपनी का मार्केट कैप है लगभग पाँच लाख पंचानवे हज़ार करोड़ रुपए के आसपास। और अगर शेयर प्राइस की बात करें तो अभी आज के दिन का इसका जो शेयर प्राइस है चौदह सौ बाईस रुपये के आसपास है, जो इसका क्लोजिंग प्राइस है। हालांकि इस यह जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया है मार्केट के क्लोज होने के बाद इसको जारी किया गया है। यदि मार्केट आवर्स में आता तो शायद क्लोजिंग थोड़ा पॉजिटिव वे में देखने को मिलता। खैर कोई बात नहीं, रिजल्ट अच्छा आया है। हम लोग बात करते हैं आज तेरह अक्टूबर दो हज़ार बाईस है। आज ही के दिन इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट जारी हुए हैं, जिसमें कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड देने की बात की और बाईबैक करने का भी ऐलान किया है। एक एक करके हम लोग विस्तार से हर एक पहलू पर बात करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इंटरिम डिविडेंड से। देखिए, डिविडेंड दो प्रकार के होते हैं। एक होता है फाइनल डिविडेंड, जो कि लास्ट क्वार्टर में जब कंपनी डिविडेंड देने का ऐलान करती है तो उसे फाइनल डिविडेंड कहते हैं। लेकिन जब दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में कंपनियां डिविडेंड देने का ऐलान करती हैं तो उसे इंटरिम डिविडेंड कहते हैं। तो अभी कंपनी ने सोलह रुपये पचास पैसे पर इक्विटी शेयर के हिसाब से इंटरिम डिविडेंड देने की बात कही है। आसान भाषा में कहें तो यदि आपके पास Infosys के एक भी शेयर है तो एक शेयर के हिसाब से आपको सोलह रुपये पचास पैसे डिविडेंड के तौर पर दिए जाएंगे। इसका रिकॉर्ड डेट है अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस, यानी कि जिस व्यक्ति के पास अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक इस कंपनी के शेयर रहेंगे उन्हीं को यह डिविडेंड मिलेगा। और इसका जो पे आउट डे है, यानी कि किस दिन यह डिविडेंड आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा, क्योंकि डिविडेंड का पैसा सीधे बैंक अकाउंट में आता है, वह डेट है दस नवंबर दो हज़ार बाईस, यानी कि दस नवंबर तक इस डिविडेंड का पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। अब बात करते हैं हम लोग बाई बैक ऑफ शेयर्स के बारे में। सबसे पहले समझिए ये बाई बैक होता क्या है। बाई बैक का मतलब होता है जब कंपनियां अपने शेयर खुद ही बाई करती हैं, खुद ही खरीदती हैं, तो उसको कहते हैं बाई बैक। बाई बैक कंपनियां क्यों करती हैं इसके बारे में हम लोग आगे समझेंगे। फिलहाल ये समझिए कि कंपनी तिरानवे सौ करोड़ रुपए का बाई बैक करने जा रही है अपने ही शेयर को, और यह कंपनी अठारह सौ पचास रुपये प्रति शेयर के हिसाब से अपने शेयर्स को खरीदेगी, यानी कि बाई बैक करेगी। और अभी वर्तमान में देखेंगे तो इस कंपनी का शेयर प्राइस है चौदह सौ बाईस रुपया, जबकि कंपनी बाई बैक करेगी अठारह सौ पचास रुपये पर। समझिए, बाजार का जो भाव है शेयर का, उससे अधिक प्राइस पर कंपनी अपने शेयर को बाई करेगी। ऐसा इसलिए करती है क्योंकि जब अधिक प्राइस में कंपनियां शेयर को बाई बैक करेंगी तभी तो कंपनी की लिक्विडिटी इंक्रीज होगी। सामान्यतः बाई बैक इसीलिए किया जाता है क्योंकि कंपनी में लिक्विडिटी इंक्रीज हो। हालांकि इसका एक और फायदा है कि इसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग भी बढ़ जाती है। तो जब कंपनी बाजार भाव से अधिक मूल्य पर अपने शेयर को बाई बैक करती है तो कंपनी में लिक्विडिटी इंक्रीज होती है और साथ में जो स्टॉक का ग्रोथ होता है वो भी बढ़ता है। अभी देख रहे होंगे काफ़ी दिनों से स्टॉक का ग्रोथ निगेटिव में ही चल, निगेटिव नहीं है लेकिन डाउन ट्रेंड में चल रहा है। अब इसमें हरियाली यानी कि उम्मीद है।
अब बात करते हैं हम लोग क्वार्टर टू के रिजल्ट का, यानी कि जो सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट आज घोषित हुआ है उसके बारे में। देखिए, इसमें कंपनी का जो रेवेन्यू है क्वार्टर टू में क्वार्टर वन की अपेक्षा काफ़ी अच्छा हुआ है। क्वार्टर वन में जहां इसका रेवेन्यू था पैंतीस हज़ार एक सौ छियालीस करोड़ रुपया, वह क्वार्टर टू में बढ़कर सैंतीस हज़ार एक सौ बाईस करोड़ रुपया हो गया है। जबकि पिछले साल के सितंबर क्वार्टर में देखेंगे तो ये सिर्फ तीस हज़ार एक सौ छब्बीस करोड़ ही था। अब अगर बात करें पी ए टी यानी कि profit after tax, tax wax देने के बाद कंपनियों के पास जो शुद्ध मुनाफा बचता है वह शुद्ध मुनाफा कंपनी को क्वार्टर टू में हुआ है छः हज़ार छब्बीस करोड़ रुपए का, जो कि पिछले क्वार्टर में था पाँच हज़ार तीन सौ बासठ करोड़ रुपए। यानी कि देख सकते हैं क्वार्टर बेसिस पर कंपनी का मुनाफा बढ़ा है। और वहीं यदि पिछले साल से तुलना करें तो पिछले साल सितंबर के जो क्वार्टर का रिजल्ट आया था उसमें इसका प्रॉफिट हुआ था पाँच हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ रुपया। तो यहाँ आप देख सकते हैं सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। कुछ ब्रोकरेज हाउस ने इसके प्रॉफिट का जो लक्ष्य दिया था उससे अधिक इस बार कंपनी का प्रॉफिट हुआ है, यानी कि इसका जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया है काफ़ी सारे ब्रोकरेज हाउस के जो लक्ष्य था उसको पराजित किया है, उससे ऊपर इसका प्रॉफिट हुआ है। वहीं अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर भी क्वार्टर वन के मुकाबले और पिछले साल के जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया उससे बढ़ा है। अभी क्वार्टर टू में इसका जो अर्निंग पर शेयर है चौदह रुपये पैंतीस पैसा के आसपास है। ओवरऑल आप देख रहे हैं कि कंपनी के जो क्वार्टर टू के नतीजे हैं काफ़ी शानदार आए हैं और चूंकि कंपनी बाई बैक करने का भी ऐलान किया है तो इससे अब इसके share price में तेजी आने की उम्मीद है और ज़बरदस्त तेजी आने की उम्मीद है। साथ में कंपनी ने डिविडेंड देने की बात की है तो ये शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी राहत और सुकून देने वाली खबर है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मन में कोई सवाल है तो comment में जरूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।